हलो फ्रेंड्स वैलकम तो मैं चैनल आज हम कोश्चिन नंबर सेवन डिसकस करने वाले हैं जो एक्सेसाइज एट पॉइंट त्री एंसेटी बुक से लिया गया है और क्लास टेंथ है ठीक है चलिए इसको डिसकस कर लेते हैं पर ले क्या करना है इसमें एक्सप्रेस साइन 67 डिग्री प्लस कोश 75 डिग्री इन टम्स आफ टिग्नोमेट्रिक रिश्यो अफ एंगल से बिट्विन 0 और 45 देख फ्रेंड्स हमने क्या करना है इसमें पहले हम लिख लेते हैं कोश्चन को सॉलूशन लिख करके साइन 67 डिग्री प्लस कोश 75 डिग्री अ लिखना है डिप्रेजेंट करना तो दींखें का चारदे कर सकते हैं इसमें साइन 67 को हम 90 डिग्री माइनस 23 डिग्री लिख सकते हैं ठिक है similarly cos 90 degree minus 15 degree इसको इस तरह से लिख सकते हैं अब हम जानते हैं formula कुछ इस तरह से होता है sin 90 degree minus a की value होती है equal cos 1 और cos 90 degree minus a equal होता है sin a ठीक है तो अब हम क्या चेंज करते हैं कि sin 90 minus 23 हो गया cos 23 degree के equal plus cos 90 degree minus 15 हो गया sin 15 degree के equal right तो हम देख रहे हैं कि sin 67 degree plus cos 75 degree कि जो value equal हो गई है cos 23 degree and sin 15 degree ठीक है तो यह 20 degree जो हुआ एंगल यह 45 degree और 0 degree के बीच में आ गया है इसी तरह से 15 degree एंगल 45 degree और 0 degree के बीच में आ गया है तो दीके यह संसल हो जाता है इस तरह से कि यह जो आ गया 0 और 45 degree बीच में हमने इस expression की trigonometry expression की value solve कर दी है ठीक है वो आ गया cos 23 degree plus sin 15 degree ठीक है student